यह कहानी है 1938 की केरली नाम के एक आदमी की Hungarian Army और वो उस कंट्री का बेस्ट पिस्टल शूटर था जितनी भी नाश्टन चैंपियंशिप्स हुई थी उस कंट्री में उसको वो जीट चुका था और सबको अल्मस्ट कंफर्म था कि 1940 में जो ऑलम्पिक्स होने वाले हैं उसमें गोल्ड मेडल केरली को ही मिलेगा और उसने सालों से ट्रेनिंग करी थी उसको एक ही सपना था एक ही फोकस था कि मुझे अपने इस हाथ को दुनिया का बेस शूटिंग हैं बनाना है बेस बनाना है बेस बनाना है और वो काम्याब हो गया उसने बना लिया बेस शूटिंग है सिर्फ दो साल का फ़क्त नाइटीन थर्टी एट में एक आर्मी का ट्रेनिंग कैम चल रहा था जोकि वो आर्मी में था तो एक एकसिडेंट हो गया उसके उसी हाथ में जिससे उसने गोल्ड मेडल जीतना था उसमें एक हैंड ग्रेनेट फट गया और वो हाथ चला गया जो उसका सपना था जो फोकिस था सब खत्म उसके पास दो रास्ते थे एक तो ये कि वो बाकी की पूरी जिद्गी रोता रहे और कहीं जा गर गए छुप जाए या अपना जो गोल्ड था जिस पे उसने फोकिस किया हुआ तो उसको पकड़ गर गर रखिए तो उसने फोकिस किया उसपे नहीं जो चला गया था जो उसके पास नहीं था उसने फोकिस किया उसपे जो उसके पास था जो उसके पास था और क्या था उसके पास में एक लेफ आड़ एक ऐसा हाथ जिससे उन लिख तक नहीं सकता था एक महीने तक उसको हॉस्पिटल में इलाज चला, साथ के ले और सही एक महीने बाद और भी ट्रेनिंग शुरू करती है, साथ के ट्रेनिंग के एक साल बाद, मतलब के 1939 में वो वापिस आया नाश्नल चैंपियंशिप्ट हो रही थी, मही पे हंगरी में और बाकी भी बहुत सारे पिस्टोई शूटर्स थे वहाँ पर उन्होंने जहां करके उसको कंगराचुलेट किया भागी यार देखो, ये होता है जजबा हम, ये होती है स्पोर्च्मेंट स्पिरिट कि इतना सब कुछ होने के बाद भी तुम यहां पर आयो हमको देखने के लिए और हमारा होसला बढ़ाने के लिए किसी को नहीं पता था कि वो एक साल से अपनी ट्रेनिंग कर रहा था लेफ्ट हैंड की और उसने जवाब दिया मैं यहां पर तुम्हारा होसला बढ़ाने नहीं आया, तुम्हार साथ कॉम्पीट करने आया हूँ, तुमसे लड़ने आया हूँ, त्यार हो जो और कॉम्पेटिशन हूँ, पाकी सब आउपर जितने भी लोग थे, वो согласर कर रहे थे अपने ज सक determination, यh ओन पेट कर रहा था अपने अपने ओन्ली हैंड से, कन जी था, क्यों्ष। कहारा ली, जिए था क्वेब जिद्दी आदमीन इतिहास रचा है इतिहास किवन वही आदमी रचता है जिसके मन में कोई जिद़ आ गई हो कोई पिसंस्था अगर सफल हुई है कोई भी इंडिविजुल अगर सफल हुआ है कोई भी बड़ा परिवर्टन आया है उसके लिए एक आदमी को अपने मन में जिद लानी पड़ती है दशरत मांजी रिभी बड़ी कटनाई में थे जिनके बारे मैं आज सब जानते हैं दशरत मांजी की पतनी लेबर पेंट के कारण वो पहाड जो 55 किलो मिटर का था उसको पार नहीं करा पाए उसको अस्पताल नहीं लेके जा पाया उस आदमी को जिद आ गई बाइस साल लग गए 55 किलो मिटर का पहाड एक छेनी और हतोड़ा लेके तोड़ डा एक सोर्स मोटीवेशन का होता है बिलीव सिस्टम बिलीव सिस्टम ये वो ताकत है आदमी को कुछ भी करने को तैयार कर देती है आप जानते हैं मंडिला 27 साल जेल में पढ़े रहे कोई प्राफिट में इंसेंटिव नहीं बिलीव सिस्टम बड़ा पावरफुल था गांधी एक बड़ा परिवर्तन क्यों लेके आई उनको ट्रेंस से पहले दर्जी की टिकेट साउथ अफरीका से धक्का देके बाहर निकाल दिया अंग्रीजों ने क्या बोला तेरे को हक नहीं है पहली टिकेट लेकर के पहले डब्बे में सफर करने का गांधी ने बोला मेरे पर टिकेट है बोला तू नहीं बैठ सकता बाहर निकल यहां से गांधी ने क्या जवाब दिया तुमने मुझे ट्रेंस से निकाला कम बैक टू माई कंट्री आई शो यू मैं तुम्हें पूरे देश से बाहर निकाल दूगा एक आदमी कभी भी इतिहास रचता है किसी जिद के कारण एक बिलीव सिस्टम के कारण यह बिलीव सिस्टम कमदोर भी हो सकता है मदबूत भी हो सकता है यह बिलीव सिस्टम ओर्डिनरी भी हो सकता है एक्स्ट्रा ओर्डिनरी भी हो सकता है मेरी कौम जो बच्पन से बहुत तक्लीफों के साथ रही एक लड़के को उसने नौर्टीस के एशिन गेम जीते वे देख लिया उस दिन उसको जिद आ गई कि मैं खुद अपने स्टेट का नाम करूंगी उस दिन उसको जिद आ गई बहुत बड़ी हो चुकी थी आज तक अभी बॉक्सिंग नहीं करी लेकिन उसने कमाल कर दिया लोग जब भी कमाल करते हैं किसी जिद के कारण करते हैं औरड़नरी में टालिटी के लोग औरड़नरी जीवन बता करकर मर करके चले जाते हैं संसार से उनको कोई नहीं पूछता ये बले एक शौर्ड मरी आदमी को सकता है कोई काम ऐसा कोई हिंदुस्तानी जो भगत सिंग के बारे में आ जानता हूँ उसके पिता जी ने बोला कि मा ने बोला बेटे तेरी शादी तै हो गई है तेरी शादी तै हो गई है कानपुर चिठी लिक करके भाग गए छोड़के बांसे के बोले के मैंने अपना ये शरीर आज अपने देश को दे दिया है बहुत बड़े कारण के लिए एक लड़की को नहीं देना चाहता है जीवन पूरे देश को देना चाहता हूं बड़ा जिद्धी आदमी को अज एक जिद्धी आदमी एक जिद्धी आदमी ही कोई बहुत बड़ा काम कर सकता है उसके लिए चाहिए बिलीव सिस्टम जानते हैं कोई भी विक्ती आप देख लीजिए चाहिए लिंकन हो या गांधी हो या टेरेटा हो या बच्चन हो या मंडेला हो या कोई भी हो हर आदमी की जीयों ने बड़ा संगर्षता पर उसने एक काम किया If you don't help you to help yourself, nobody in the world can help you to help yourself जो उस लड़की के बारे में सोच रहा था मलाला यूसुफ डाई जो बारा साल की उमर में वो लड़की को उसने क्या बोला टीवी पे एक इंटर्वी में बोल दिया तालीबान की क्या अकाद हमारी लड़कियों की पढ़ाई को रुकवा दे, उनके पास अधिकार नहीं है, मैं पढ़ना चाहती हूँ, मैं पढ़ूंगी और कुछी दिनों के बाद, दोहदार तेरह में क्या हुआ, एक आदमी बंदूक लेकर के तालीबानी उठा बस को खोला, बस के अंदर घुज गया उसकी स्कूल की बस में, और पूछा कौन है मलाला, वो बोली मैं हूँ मलाला, और तीन गोलिया मारी उसके सर से निकल के बारा साल का बच्चा होगा, बारा साल के बच्चों को तीन गोलियों से मार दो, और उसने अपने अंदूलन को और तेज कर दिया, नोबल पीस प्राइज दुनिया का सबसे बड़ा अवार्ड उसको मिला उसी लड़की को इतनी छोटी उमर के अंदर, ये इतनी इतिहास अच्छी अपनी जिद को बढ़ा करो, अपनी जिद को पालो, जिस दिन इतनी हमत आ गई, आप अपनी जिद को पाल के बढ़ा कर गए, आपको सफलता के नए रास्ते मिल जाएंगे, और अगर नहीं मिले, तो आप खुद नए रास्ता बना देंगे. आपको सफल को बना देंगे.